Hello everyone, I am Shubham आज हम लोग जोसा कॉंसलिंग के प्रोसेस में पूरा का पूरा डिटेल जानेंगे आप लोग पहले से ही कई सारा वीडियो देख चुके होंगे पर फिर भी आप इस भी वीडियो में बने रही है क्योंकि अलग अलग जापे मैं कुछ ऐसे पॉइंट जरूर बताऊंगा जो आपको जोसा के बारे में नहीं मालूम होगा या फिर उस पर आपको कन्फूजन होगा तो पहले वीडियो को अच्छे से पूरा देख लीजे आपको कुछ सपोर्ट मिल रहा है तो फिर आप मुझे भी सपोर्ट करिए क्योंकि एकलिब्रियम मेंटेंट रहना चाहिए चलिए पहले मैं थोड़ा सा ब्रीफ देता हूं आपको जोसा कॉंसलिंग प्रोसिस के बारे में सबसे परहले यहँ जाने कह втор 13 लाउट को फिल करते हैं है उसके आपसर और बच्चों का भी डिमांड में होगा वघो पस 취et के लिए shop के लिए उस में से वह rank-wise अलौट करेता है किया च्छा अच्छा रहेंग है उसको पहले वह सीट मिलेगा जिसका थोड़ा कम है उसको बाद में वह सीट होगा इस तरह से कई रॉण में अपना कॉंसलिंग करवाता है कि आपका जो जो प्राइटी है उस हिसाब से आपको कौन सा बेस्ट क्लियर नहीं है तो मैं जल्द ही इन टॉपिक्स पर वी वीडियो लेकर क्या होंगा जिसमें काफी अच्छे से करूंगा कि आपको ब्राइच वाइच किस तरह से आप कंफूजन अपना क्लियर कर सकते हैं कि कि किदर ब्राइच में आपको जाना चाहिए तो दूसरा सबस्क्राइब क्या होता आपका मौक सीट अलॉट्मेंट होता है मिशस आपने जो जो क्लिच आपको मिल सकता और यहीं पर ध्यान रखने वाला important point है जो आप choice फिल करके तो दे दीजेगा फिर जो mock seat allotment होगा उसमें अगर जो साथ बताएगा कि भाई आपको यही college मिल रहा है maybe आप जो सारा आपका aspiration होगा आपने जो अपना cut-off rank देखा होगा उस साथ से जो आपको college मिलना चाहिए वो college में भी आपका mock seat allotment में नहीं दिखाएगा तो आपको ध्यान यहीं पर रखना है कि अगर आपको वह seat नहीं भी दिखा रहा तो आपको घबरा करके अपना जो choice filling order है उल्टा का पुल्टा नहीं कर देना है कि अरे यार हमको तो मिली ने रहा है पर दिहान आखिए वह काफिए कर रफ आइडिया होता है मैं मैं खुद बता रहा हूं मुझे खुद जो अलॉट हुआ था मौक सीट अलॉट्मेंट में आपको जो भी दिखा है जो भी मिले या नहीं भी मिले तो आपको घबराना नहीं है यहां भी घबरा करके लिश्ट तो आप उल्टा पुल्टा अपना च्वाइस फिलिंग कर दिखे नहीं आपको चेंज भी करना है तो अच्छे से सो समझ कहीं करिएगा और यह जब मौक सीट अलॉट्मेंट आपको हो जाता है उसके बाद आपको अपना च्वाइस लॉग करने का उप्सिन देता है कि यहां भाई आप आपने च्वाइस आपने जो भरा है प्राइटी ओर उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं और एक और बात आपका है कि कोई आपका रेजिस्टेशन फीस नहीं होता है आपके जोसा के कॉंसलिंग के लिए C-SAP के लिए होता है पर जोसा के लिए नहीं होता है और C-SAP counseling क्या है Special round जी से कहते हैं उसका भी एक detailed way में काफी अच्छा से आपका वीडियो मैंने बना रखा उसे जाकर कि एक बार जरूर देख लिजेगा तो चलिए अगला step क्या होगा आपका कि आपके allotment सुरू होगा round 1, round 2 तो जीसी भी round में आपको क्या होगा college मिल जाता है अगर आपको allot होगा कोई college मिल गया उसके बाद आपको क्या करना होता है आपको तीन option मिलता है उस जगा पे slide, freeze और float जिन लोग यह option जान रहे हैं वो 20 सेकंड आगे skip कर लें वीडियो को तो freeze का मतलब यह हो गया कि आपको जो भी college अभी मिला है आप उससे fully satisfied है और आप आगे participate नहीं लेना चाहते है जो साके round में तो आपको जो college मिला आप फाइनली आपको वही मिल करके बना रहेगा और अगले round में आपको फोर्थ या थर्ड नंबर प्राइटी वाले college मिल सकता है तो वह आपको अलॉट कर दिया जाएगा और तीसरा option जो आपका slide होता है slide क्या होता है कि आपको उसी जो college आपको पे करना पड़ता है अगर आपने seat acceptance fee नहीं किया तो आपका आगे के पूरे round के counseling के लिए बाहर हो जाएंगे जोसा से में साब वह college का सीट भी जाएगा और अगला चांस था कि और बेटर college मिल जाए वह भी आपको नहीं सकता है और आपका यह जो seat acceptance fee है जो भी आप पे करिएगा वह आपका फाइनली जब आपका admission के समय जो आप college में लेने जाएगा जितना भी आप सीट acceptance fee पे की हैं वह आपका college के admission चार्ज में मतलब overall चार्ज में वह मैनेज हो जाता है तो फिफ्ट रॉंड तक आपको इसी तरह से एकदम मस्त counseling चलते रहेगा जो लास्ट आपका होगा सिख्ट रॉंड उसका उसके पहले वह क्या option दिया जाएगा कि अगर आप जोसा के counseling pro से exit करना चाहते मिंस अगर आपको कोई college अभी मिल चुका है या फिर नहीं भी मिला है तो फिफ्ट रॉंड तक आपको last option दिया जाता है एकजिट करने का option होता है यह हो सकता कि आपको फिफ्ट रॉंड तक जो college मिल चुका है उससे आप खुस नहीं है और आपको लगा रहा है कि सिख्ट में भी हमको नहीं मिलने वाला है तो लोग क्या करते है एकजिट कर देते हैं अगर आप सिख्ट रॉंड में चले जाता है और आपको सिख्ट करना पड़ेगा और अगर आपको नहीं एक्षेट करना वहां उसमें से कुछ एमॉंड कर लिया जाता है इस साल का अपडेट आएक और उसमें कुछ चेंजेज रहेगा तो मैं आपको वह भी इनफॉर्म कर दूँगा यहां पर अगला एक बहुत ही में सवाल आता है जो आप लोगों में से कईयक के मन में होगा कि अगर आपने जोसा के रॉंड के बीच में अपना कॉंसलिंग को एक्जिट कर दिया या तो वो कोई नहीं मिला फिफ्ट रॉंड तक तो आपने अपने जोसा से फिर भी आप सीसाइब के रॉंड में बिल्कुल पाटिसिपेट ले सकते हैं इस तरह से आपका सिक्थ रॉंड तक का कॉंसलिंग समाप्त हो जाएगा तो जिस भी कॉलेज में आपको अलॉट्मेंट हुआ होगा उसके लिए आपको रिपोर्टिंग करना पड पहले क्या होता तक है कर आपको छे रॉंड के बीच में सीट मिल गया तो आपको नीरेष रिपोर्टिंग सेंट्र जो होता है वहां पर जा करके आप रिपोर्ट करना होता है पर इस बार वह आपको आल्लाइन काम करना है पर 6 Sign bit आपको जिस कॉलेज में ऑलॉट्मेंट हु कुछ इस तरह का नहीं बेठा लीजेगा आप प्रिपेर रहीएगा क्योंकि आपको चार से पांच दिन कहीं समय मिलता है कि उसी बीच में आपको जाकर कि वहां रिपोर्ट करना पड़ता है अगर उस बीच में आपने रिपोर्ट नहीं किया तो आपका सीट कैंसल हो जाता है और धान रखेंगा सारा डॉक्मेंट वगरा रेडी हो इसमें कोई आपका दिक्कत ना आ जाए यह सब हो जाने के बाद आपका सीसे आपको कॉंसलिंग सुरू होता है उसमें मैंने जो वीडियो बनाए हुआ एक बार जरू जाके देख लीजेगा उसे उसके बाद कुछ भ फी आपको फाइनल जब सीसे आपका कॉंसलिंग खत्म हो जाएगा फाइनली जो कॉलेज अलॉट होगा उस कॉलेज में आपको टोटल फी पे करना पड़ता है और हाँ पर यहीं पर जिन बच्चों को पहले से अल्रेडी आयाइटी अलॉट हो चुका था और उसके बाद व वास्पारां में इस्फ़र गृत-ौनों बरा होगा उनका क्या होता था पिछले साल तक आपको माले को रहे में आपको बड़ते जा रहा तो ठीक है पर आपको हमशे मिल जाता चैसि मिल ननइट में यहाइटी में करना पड़ा था ना कि आई टी के हलाकि इस बार तो सारा प्रोसेस ऑनलाइन आपका हो रहा है तो इस बार डूवल रिपोर्टिंग का क्या केस है आपको उतना क्लियर नहीं है जैसा कुछ अपडेट होगा नहीं है तो आप साइट पर चेक करते रहेगा या फिर मैं भी आपक कर दूगा तो चलिए यही था आपका जोसा के कॉंसलिंग प्रोसेस के बारे में जल्दी में च्वाइस कैसे फिल करना लिस्ट प्रिपेर करना ब्रांचेस कैसे डिसाइड करना उसमें काफी खास वीडियो लेकर क्या होंगा तो जुड़े रहेगा चैनल से वीडियो